Hello everyone, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our youtube channel ShikshaAlaya. तो आज हम बात करेंगे KVS teachers recruitment के से रिलेटेड कुछ डाउट्स को लेकर, ठीक है। और मोस्टली हम बात करेंगे कि eligibility criteria, salary, exam pattern. देखिए जितने भी चीज़ें हैं, जैसे कि आपको पता चली गया होगा कि KVS की वैकेंसी चार साल बाद अब आने की आन, आने ही वाली है, ठीक है। तो उसको लेकर काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हैं। तो अभी तक KVS ने अपना ऑफिशियली कुछ शेयर नहीं किया कि कब तक वैकेंसी आएगी, लेकिन जब अगर हम वैकेंसी का ही इंतज़ार करेंगे तो हमारा जब वैकेंसी आएगी तब तक तो हम रेडी रहेंगे नहीं। तो क्या सिनेरियो है जिनको ध्यान में रखते हुए हम अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर सकते हैं। तो अगर हम लास्ट नोटिफिकेशन को, रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन को देखें तो उसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, सिलेबस दिया गया है, सारी चीज़ें जो जो दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग हम प्रिपरेशन करना शुरू कर देंगे। क्यों? क्योंकि देखिए जब भी आपका नोटिफिकेशन आएगा अराउंड नाइन्टी डेज़ का टाइम आपको KVS देता है और नाइन्टी डेज़ में आप कर ही क्या लोगे ये बताइए। तो इसलिए ज़रूरी है आपकी तैयारी पहले से ही शुरू होनी चाहिए। और पहले से कब शुरू होगी? जब आपको सिस्टमेटिक वे से चीज़ें पता चलेंगी, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगी कि सारी चीज़ें आप तक आप तक ऑथेंटिक पहुँचाने की, लेकिन अगर कुछ रह जाएगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो सबसे पहले अगर बात करें हमारी KVS टीचर्स एलिजिबिलिटी को लेकर, तो सबसे ज़्यादा जो डाउट्स होते हैं वो आपके एलिजिबिलिटी को लेकर ही होते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपके क्या हैं। अगर हम बात करें पीआरटी की, ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपकी पीजीटी की। तो पीजीटी में अगर आप देख, आपकी स्क्रीन पे ये शो हो रहा होगा, पीजीटी में अगर इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए एंड एज वेल एज आपका बीएड कंप्लीट होना चाहिए और यहाँ कोई सीटेट रिक्वायर्ड नहीं होता, ठीक है। किसी बता रही हूँ पीजीटी की, ठीक है। और आपका डिज़ायरेबल में इस बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर होना चाहिए, ठीक है। इतनी चीज़ हो गई। अब बात करें आपकी पीआरटी में और टीजीटी में, तो टीजीटी में जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन की आ, मांगी जाती है, फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपकी ग्रेजुएशन में होनी चाहिए एंड आपका बीएड कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ डिप्लोमा वाले एलिजिबल नहीं हो पाते। और हाँ, यहाँ पर टीजीटी में वो भी अप्लाई कर सकते हैं जो कि चार साल का इंटर वो वाला बीएलएड करते हैं ना, चार साल वाला, जिसमें एक साल की बीएल बीएड होती है और उनकी तीन साल की ग्रेजुएशन, तो वो लोग भी एलिजिबल हो जाते हैं टीजीटी में अप्लाई करने के लिए, ठीक है।
अब बात करें आपके पीआरटी में, तो देखिए वैसे टीजीटी में काफ़ी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन होती है, तो मैं उसका टीजीटी में सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर आपका एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी जिसमें कि मैं अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी, क्योंकि मोस्टली जो कंफ्यूजन होती है टीजीटीज़ में ये होती है मैथ्स, साइंस और एसएसटी, इन तीन सब्जेक्ट्स में मेनली कंफ्यूजन होती है। और बाकी लैंग्वेज के जो सब्जेक्ट होते हैं उनमें तो थोड़ा बहुत चीज़ें मैनेज हो भी जाती हैं, लेकिन इनमें नहीं हो पाती, ठीक है। तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको वो सारी चीज़ें भी बता दूंगी, ठीक है। और अगर हम बात करें पीआरटी की, तो पीआरटी में आपकी पीआरटी में आपकी जो essential qualification होती है, पहला आपका B L B L Ed या डी एल एड या फिर जो बी एल एड जो आपका चार साल का होता है या तो वो, या फिर बी एड प्लस आपकी ग्रेजुएशन फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। देखिए तीन चार ऑप्शन होते हैं इसमें। पहला होता है D L Ed, D L Ed twelfth के साथ, ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ और आपका डिप्लोमा, ठीक है। ये कंडीशन वन हो गई। दूसरी कंडीशन क्या हुई, बीएड प्लस आपका ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट मार्क्स, दूसरी कंडीशन ये हो गई। तीसरी कंडीशन इनकी क्या होती है, हाँ तीसरी कंडीशन इनकी होती है कि चार साल का आपने इंटीग्रेटेड कोर्स किया हो, डीएलएड जो बता रही हूँ मैं, चार साल वाला जो आता है मोस्टली दिल्ली में और भी कई जगह डीएलएड बीएलएड देखने को मिलता है। तो बीएलएड क्या होता है, जिसमें आप एक साल की आपकी ग्रेजुएशन होती है, ओ ए, तीन साल की आपकी ग्रेजुएशन होती है और एक साल का आपका ये बीएड, ठीक है। अब बात करें आपकी एज रिलैक्सेशन के बारे में, एज के बारे में, तो देखिए एज अगर हम बात करें तो पीआरटी की जो एज होती है वो थर्टी होती है, टीजीटी की थर्टी फाइव होती है और यहीं पीजीटी में फोर्टी होती है, ठीक है। मैं सारी इसमें इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करने के लिए इसलिए सोच रही हूँ क्योंकि सारी चीज़ें अगर आपको एक ही जगह मिल जाएंगी तो आपके मोस्टली कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे, ठीक है। तो अब बात करें एज रिलैक्सेशन के बारे में, तो ओबीसी को तीन साल का मिलता है, एसटी एससी को पाँच साल का, और जितनी भी वुमेन कैंडिडेट्स होती हैं, महिला शिक्षक या फिर महिला अभ्यर्थी, उन्हें दस साल का रिलैक्सेशन मिलता है। जैसे कि अगर पीआरटी की एज है आपकी थर्टी इयर्स, तो उन्हें दस साल का अगर एज रिलैक्सेशन मिला तो यहाँ पर महिलाएं कितने तक अप्लाई कर सकती हैं, फोर्टी तक, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है, आप टीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फोर्टी फाइव और पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फिफ्टी, ठीक है, ये चीज़। अब बात करें आपकी, हाँ वैकेंसी आपको पता चली गई होंगी। वैकेंसी अगर पीआरटी की बात करें तो फोर थ्री फोर थ्री टू वन, यानी कि चार हज़ार चार हज़ार तीन सौ इक्कीस। यहीं पर अगर बात करें टीजीटी की तो तीन हज़ार आठ सौ अड़तालीस और यहीं टीजीटी की बात करें तो पीजीटी की बात करें तो एक हज़ार नौ सौ बयालीस वैकेंसी हैं, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज हैं अभी तक, ठीक है। हाँ, अब बात करें बुक्स की तो देखिए बुक्स में बताऊं आपको, वैसे तो देखिए एनसीईआरटी से बेटर आपको ऑप्शन कहीं और नहीं मिल सकता क्योंकि इन्होंने अपना सिलेबस भी डिफाइन कर रखा है। हाँ, ये चीज़ मैं आप लोगों के लिए शाम तक सिलेबस वाली वीडियो बना दूंगी, चाहे वो पीआरटी हो, टीजीटी हो या फिर पीजीटी हो। लेकिन ये याद रखिएगा कि आपको उस सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ें करनी शुरू करनी होंगी। थोड़ा सा प्रीवियस ईयर पेपर्स उठाइए, उन्हें थोड़ा एनालिसिस कीजिए, जो टॉपिक इम्पोर्टेंट लगते हैं उन्हें कीजिए, और जो लगता है कि थोड़े दिन बाद भी करे जा सकते हैं या फिर बाद में भी किए जा सकते हैं तो उन्हें थोड़ा सा छोड़ दीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि अगर एग्ज़ाम पैटर्न में या सिलेबस में थोड़े से चेंज होंगे तो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स आपके पहले ही प्रिपेयर हो चुके होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बुक्स का मैं बता रही हूँ, तो बुक्स अभी तो आप सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी को ही प्रेफरेंस में रखिए अपनी, ठीक है, एनसीईआरटी। और हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और, टीजीटी वाले जो कैंडिडेट होते हैं, यानी कि ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के कैंडिडेट जितने भी होते हैं, उन लोगों को, उन लोगों का सब्जेक्ट नहीं आता एग्ज़ाम में, सिलेबस में। तो ये याद रखिए, जैसे कि कोई एसएसटी वाला स्टूडेंट है, ठीक है, तो उससे जनरल क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, ठीक है। जो मैथ्स वाले से पूछे जा रहे हैं, जो साइंस वाले से पूछे जा रहे हैं, उससे भी वही पूछे जाएंगे। इंटरव्यू में आपका सब्जेक्ट से सब्जेक्ट से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस किए जाते हैं, ठीक है। इतना सिनेरियो हो गया। हाँ, यहाँ पर पीआरटी म्यूज़िक में वन ढाई सौ वैकेंसी और हैं, तो अराउंड साढ़े चार हज़ार वैकेंसी आपकी पीआरटी की है। अब अगर बात करें हम एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में, तो एमसीक्यूज टाइप होता है, चार ऑप्शन आपके आते हैं, चार में से आपको एक टिक करना होता है और नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, ठीक है। और अभी तक जो एग्ज़ाम्स कंडक्ट किया जाता है वो ऑफलाइन मोड पे किया जाता है। टाइम आपको ढाई घंटे का मिलता है। यहीं अगर बात करें ज्वाइनिंग की, तो ज्वाइनिंग आपको ऑल ओवर इंडिया में, देखिए ये थोड़े से मिथ फैलाए जाते हैं कि वुमेन कैंडिडेट्स को ज्वाइनिंग उन, उनके अकॉर्डिंग दी जाती है या फिर उनके शहरों में दी जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। काफ़ी ऐसे कैंडिडेट से मेरी पर्सनली बात हुई जिनसे जिन्होंने बताया कि ऐसा मतलब शायद किसी के छोटे बच्चे भी हैं तब भी उन्हें साउथ में पोस्टिंग मिल जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसा कुछ नहीं है कि आपको प्रेफरेंस रखे, आपसे प्रेफरेंस मांगी जाएगी कि आप कौन-कौन सी प्रेफरेंस, और उसे ध्यान भी रखा जाएगा, लेकिन ये कोई मैंडेटरी नहीं होता कि आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ही आपको जॉब लोकेशन दे दी जाए, ठीक है। अब बात करें सिलेक्शन प्रोसेस, तो सिलेक्शन प्रोसेस में क्या होता है, देखिए एट्टी, एट्टी फाइव परसेंट आपका होता है एग्ज़ाम, रिटर्न एग्ज़ाम जो होता है उसका वेटेज, और फिफ्टी परसेंट, फिफ्टीन परसेंट होता है आपका इंटरव्यू का रेशियो, ठीक है। तो अगर हम इनकी बात करें तो दोनों को मिलाकर हंड्रेड हो जाता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर कोई सिक्सटी रेशियो के अकॉर्डिंग बता रही हूँ, सिक्सटी परसेंट वेटेज यहाँ हो जाता है और यहाँ पर अराउंड फिफ्टी परसेंट वेटेज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से कैलकुलेशन करके जो कट ऑफ निकलेगी वो आपका रिजल्ट होगी, ठीक है। तो वो आपका क्या होगी, रिजल्ट, ठीक है। इस तरीके से कट ऑफ बनती है। कई लोग ये बात करते हैं कि आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन में से डेढ़ सौ क्वेश्चन ठीक हो गए तो आप सिलेक्टेड हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सिलेक्ट ऐसे कैंडिडेट्स भी होते हैं जिनके 80 मार्क्स होते हैं और नाइन्टी, नाइन्टी, हंड्रेड की रेंज में होते हैं। डिपेंड करता है वैकेंसी, नंबर ऑफ वैकेंसी पे, और डिपेंड करता है वेटेज का, ठीक है। कई बच्चे इंटरव्यू क्लियर नहीं कर पाते तो कई बच्चे एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाते, तो दोनों का ही अपना अपना वेटेज होता है, ठीक है। कई बच्चे अगर यहाँ अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और यहाँ नहीं कर रहे तो उन ये भी ध्यान में रखा जाता है, बच्चे ने अगर इंटरव्यू क्लियर ही नहीं किया तो उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। हाँ, तो मैं मोस्टली बच्चों के जो कमेंट्स आते हैं मेरे पास, देखिए अगर पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी की सैलरी की बात करें तो ये हमारा होता है बेसिक पे, ठीक है। तो ये सारा बेसिक पे है। बेसिक पे क्या होता है कि आपकी सैलरी का वो एक अमाउंट जो आपको सरकार ने फिक्स कर रखा है मिलना ही मिलना है, उसके ऊपर आपको अलाउंसेस मिलते हैं, यानी कि कुछ सुविधाएं मिलती हैं, ठीक है। तो अराउंड पीआरटी की बात करें तो अराउंड सिक्सटी से फिफ्टी, फिफ्टी फाइव से आपकी सिक्सटी की रेंज में हो जाती है सैलरी, ठीक है। पूरा कैलकुलेट करके जो भी अलाउंसेस वगैरह। यहीं पर अगर टीजीटी की बात करें तो सेवेंटी थाउजेंड अराउंड हो जाती है, ठीक है। यहीं पर अगर पीजीटी की बात करें तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड अराउंड हो जाती है, ठीक है, यानी कि पिछहत्तर हज़ार आपकी सैलरी अराउंड हो जाती है। अच्छा, मैं एक चीज़ और आप लोगों से पूछ रही थी, कई मेरे पास कुछ मेल्स आए थे प्रिंसिपल को लेकर। अगर आप इंटरेस्टेड हैं KVS में प्रिंसिपल की इंफॉर्मेशन को लेकर तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको उससे उससे रिलेटेड भी प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल दोनों की ही ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आप तक पहुँचा दूँगी, चाहे वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर हो या फिर आपका सिलेबस से रिलेटेड हो, ठीक है।
तो यहाँ मैंने ऑलमोस्ट आपको सारी चीज़ें बताने की कोशिश की हैं, लेकिन अगर कुछ रह गया होगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अब शाम को आपको मिलेगी सिलेबस की वीडियो, ठीक है। तो सिलेबस के लिए आपको शाम तक का वेट करना होगा, क्योंकि मेरे को सारा कुछ अपने आप खुद ही मैनेज करना होता है, ठीक है। तो शाम को आपको सिलेबस की वीडियो मिल जाएगी और उस सिलेबस के अकॉर्डिंग उसका प्रिंट आउट निकलवा लीजिए या कुछ भी करवा लीजिए, आपको अपनी तैयारी शुरू कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ ये वीडियो हमारी ख़त्म होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, उन बच्चों तक ज़रूर पहुँचाएँ जो बेचारे कंफ्यूज हैं अपनी प्रिपरेशन को लेकर। Thank you for watching.